नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको चावल से संबंदित कुछ उपाय बताएंगे जिस उपाय को करने से आपके घर में दन दोलत खिची आएगी। जिस प्रकार से चुम्बक एक लोहे क को खीचता है उसी प्रकार से ये उपाय धनकी देवी मा लक्षमी को आपके घर की और खीच लेता है। दोस्तो इस उपाय के बारे में जोती सास्तर में कहा गया है कि जिस प्रकार से आज हम आपको बताने वाले हैं यदि इस प्रकार से आपने इस उपाय को कर लिया तो गरीबी नाम का शब्द ही मिट जाएगा गरीबी क्या है ये भूल जाएंगे गरीबी भूल जाएगी आपके घर का रास्ता बस दोस्तों आप माता लक्ष्मी की किरपा अगर प्राप्त करना चाते हैं तो कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी जै बजरंग बली एक बार बाग्य उदे के साथ-साथ आपकी किस्मत के सभी सितारे चमकने लगते हैं इसलिए प्रतेग वीडियों में हमारे दुवारा बताये के पूरे उपायों को पूर्ण सा सुने पूरी वीडियो देखे ताकि आपको पूर्ण जानकारी हो सके वैसे तो धन प्राप्ती के यानि श्री हरी विष्णु जी के भी पूजा करनी चाहिए ताकि आपको हर प्रकार का सोभाग्य वे शुक्ष, समर्दी वे शान्ती प्राप्त हो सके साथ धन कमाने की सभी मनों कामनाय आपकी पूर्ण हो सके वीडियो अगर अच्छे लगे तो आप इसे लाइक करें साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले, क्योंकि हम इस चैनल पर आपके लिए लाते रहते हैं, चबरदस वीडियो जिन से आप अपने जीवन को सुक्मई बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुक्मई जीवन, तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, कावल बनाते समय डाल दें ये दो चीजें करोडों में ना खेले तो कहना, दोस्तों वीडियो शुरू करने से आपके साथ एक महतोपूर्ण बात करनी है, अक्सर हमारे कमेंट बॉक्स में बहुत से लोग अपना नमबर देते हैं और आप से आपकी समस्याओं का समाधान करने के पैसों की मांग करते हैं, आपको हम बता दें कि हमारे चैनल में कारे करने वाला कोई भी व्यक्ति या फिर हम कभी भी किसी भी व्यक्ति को अपना नमबर नहीं देते हैं और कभी भी किसी से पैसों की मांग नहीं करते हैं, यदि कोई भी व्यक्ति आप से पैसों की मांग कर या फिर अपना नंबर आपको देता है, हमारा नाम लेकर के देता है, तो आप तुरंट समझ जाए कि ये फ्रॉड है, जो कि आपके साथ चलावा करके आप से पैसे एड़ सकता है, तो आप सावधान रहे और किसी भी व्यक्ति को अपने जिम्मेदारी के अनुसारी पैसे या समय, डाल दें दो चीजें, करोडों में पूरा परिवार खेलेगा, गरी भी दूर होगी, धनकी देवी मा लक्षमी, स्वेम आपकी ओर खिची चली आएगी, दोस्तों, पुराने समय में बताया गया है, साथ जोति सास्तर में भी वर्णन मिलता है, कि अपने घर की रसोई स चावल, हल्दी, नमक, इन चीजों को कभी भी खतम नहीं होने जेना चाहिए, कहते हैं, यदि ये चीजें घर में हमेशा ही बरी रहें, तो उस घर को संपनता और सुक एश्वरक का जीवन जीने से कोई नहीं रोख सकता है, दोस्तों, चावल इतना महतोपूर्ण है और इत ये योगदान होता है, इसका पूजा पाठ में बरपूर मातरा में प्रयोग किया जाता है, इसलिए अगर आपके घर में ये सदेव बरा रहता है, तो दुरुबागय कभी भी आपके घर में नहीं आता है, आप चाहें करोडों में ना भी खेलें, लेकिन कभी भी आपके घ अनधन की कमी नहीं होती हैं। दोस्तो अपने घर में सदेव धनकी देवी मा लक्षमी को आकरशित करने के लिए पिर दुरभागय को अपने घर से दूर करने के लिए और गरीबी आपके पास कभी ना आए। इसलिए आप चावल के डबे में हमेशा ही चांधी की कोई को संपन्ता से परिपूर्ण करने के लिए शुक्र ग्रह को मजबूत करना चाहिए इसी के लिए चावल का सटीकता प्राप्त करने के लिए चावल का मेतवपूर्ण योगदान होता है इसलिए चावल के डबे में आपको चांदी की वस्तु अवसे रखनी चाहिए जिससे व्यक्ति चावल के डब्बे में चांदी की वस्तू रखता है, उसके घर में कभी भी दन की कमी नहीं होती है, आप कभी भी यह नहीं कह सकते हैं कि आपके पास पैसे नहीं है, दोस्तो चावल, हल्दी और नमक के साथ ही एक और मैतोपूर्ण चीज होती है, वह चीज है देश जी हाँ दोस्तो देशी घी आपके जीवन में एश्वरता को परदान करता है। अगर आप अपने जीवन में एश्वरता की प्राप्ति करना चाहते हैं तो आप अपने घर में कभी घी को भी खतम नहोंने दे। दोस्तो आज के उपाय के अनुसार आपको चावल बनाते समय उसमें दो चीज अवशे डालने चाहिए। दोस्तो जब भी आप अपने घर में चावल बनाते हैं तो अपने जीवन में सुख, एश्वर्य और वैभब की प्राप्ति के लिए आप उसमें थोड़े से चीटे या जैसा कि हमने आपको बताया घी जीवन में एश्वर्य और वैभब की प्राप्ति करवाता है। इसलिए आपको घी का इस्तमाल भी अवशे करवा करना चाहिए। दोस्तो कहते हैं कि जो भी भ्यक्ति अपने बनते हुए चावलों में थोड़े से दूद की कुछ बूंदे वैं चीनी के कुछ दाने डालता है तो उस ब्यक्ति के घरक में सदय भी धन का डेर लगा रहता है। जीवन में कभी भी धन की कोई कमी नहीं होती है। कोई व्यक्ति अपने घर में धन वैवप, एश्वरे की प्राप्ति करना चाता है ? वे इस उपाय को अवश्य करे ? एक बार अवश्य करके देखें ? आप इस उपाय को किसी भी दिन से सुरू कर सकते हैं ? कभी भी कर सकते हैं ? खास तोर पर एकादसी, पूर्णिमा, अमावाश्या या पर किसी भी प्रमुक्तिवार पर या पर प्रमुक्तिती पर इसे अगर आप करते हैं तो इसका मैतो पूर्ण रिजल्ट आपको और भी जल्दी मिलने लगता है। तो दोस्तो आज की इस वीडियो में किवले इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धे में अजाज़त दन्ने बाद, कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, जै मातादी, जै मालक्षमी, जै बजरंग बली